हेलो स्टूडेंट, आप सबका Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। वस्तुतः Unacademy इंडिया की सबसे बेहतरीन और सबसे बड़ी ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। Crack UPSC CSE GS with India's largest learning platform है। यदि आप Subscription लेते हैं या मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो फिर आपको daily live classes, structure course उपलब्ध होगा, लाइव टेस्ट क्विज की बात और अनलिमिटेड एक्सेस की सुविधा आपको प्राप्त होगी, अर्थात एक से अधिक बार आप देख सकते हैं। अब सोचो जरा, इस Unacademy के लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना होगा तभी यह सुविधा आपको उपलब्ध होगी। अब मैं अपनी बात करूं, मैं मेरा नाम Yashwant Kumar Singh है। मैं निश्चय ias एकेडमी का डायरेक्टर हूं और पिछले 15 से 20 वर्षों से मैं UPSC ias के लिए पढ़ा रहा हूं। मैं मेरे इंस्टीट्यूट से लगभग 100 प्लस बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है ias में। मैं विशेष रूप से governance, internal security, social issue, economics की मैं क्लास लूंगा। अब देखो आप, यदि आप Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ते हैं तो आपको भारत के सबसे बेहतरीन टीचर से पढ़ने का अवसर मिलेगा, चाहे वो रोमन सैनी हो, चाहे मृणाल पटेल हो, चाहे प्रकाश कुमार हो। चीजें इस Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे कोर्सेज उपलब्ध है, जिसमें polity, governance, geography, environment, Indian economy, current affairs. अब देखो आप, इसमें दो तरह के कोर्स है, एक प्लस और दूसरा आइकॉनिक। प्लस और आइकॉनिक की बात करें, जिसमें कोर्स एक महीने, 3 मंथ, 6 मंथ, 12 मंथ, 24 मंथ या 36 मंथ है। यदि आप निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा, अर्थात जो फीस है उसमें 10% फीस आपकी डिडक्ट हो जाएगी। आइकॉनिक कोर्स की फीस प्लस की अपेक्षा ज्यादा है, लेकिन आइकॉनिक कोर्स में सुविधाएं अच्छी हैं, जैसे personal coach, daily mains Mains question and answer practice, study planner की सुविधा आपको आइकॉनिक में मिलती है जो अन्य कोर्स में नहीं मिलती है। लेकिन आइकॉनिक कोर्स में भी यदि आप निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। अब देखो आप, इस पर ऑप्शनल कोर्स भी उपलब्ध है और अलग-अलग ड्यूरेशन की फीस अलग-अलग है। लेकिन यदि आप निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो आपको यहां भी 10% डिस्काउंट उपलब्ध होगा। अब हम बात करते हैं, हम आते हैं हम लोग सीधे टॉपिक पर, Internal security. पिछली क्लास में मैंने ये बताया था कि यदि पड़ोसी देश से अच्छे संबंध नहीं है तो Internal security कैसे प्रभावित होगी। दूसरी चीज, यदि गरीबी है तो Internal security कैसे प्रभावित होगी। यहां तक बातें शायद हम लोग कर चुके थे। अब हम बात करेंगे, कई बार क्या होता है, प्रशासनिक असफलता Internal security को प्रभावित करेगी। मैं आपसे बार-बार कहना चाहता हूं कि शब्द की मीनिंग क्लियर होनी चाहिए और जब मैं प्रश्न को उठाता हूं तो उन प्रश्नों को ध्यान से देखो आप और आप नोट कर लो। आप, मैं हर एक प्रश्न की फ्रेमिंग कराऊंगा और यदि आपने उसे फॉलो किया तो पूरी संभावना है कि आपका प्रश्न नहीं छूटेगा। यदि आपने प्रॉपर मेरे क्लास को फॉलो किया तो प्रश्नों को कैसे ब्रेक किया जाए ये आ जाएगा। फिर एक बात मैं कहना चाहता हूं, किसी किताब से upsc प्रश्न नहीं पूछता है। मेरा यह मानना है कि जहां किताबें खत्म होती हैं वहां से upsc के प्रश्न पूछे जाते हैं। आप ध्यान दो इस बात को। इसका अर्थ यह कि टॉपिक से वो अप्लाइड क्वेश्चन पूछता है। बेशक करंट से इंटरलिंक होता है पर अप्लाइड से ज्यादा क्वेश्चन पूछता है वो। इसका अर्थ यह है आप रट करके आप किसी प्रश्न का जवाब नहीं दे सकते। जैसे पिछले क्लास में मैं लगभग एक अनेक एक से अधिक क्वेश्चन उठाया था मैंने कि देखो प्रश्न कैसे पूछेगा वो। बेसिक स्टेट पीसीएस में प्रश्न सीधे सीधे पूछे जा सकते हैं। एक चीज सोचो जरा आप, यदि मैं बार बार कहता हूँ, किसी के प्रिंटेड नोट से भी एक भी प्रश्न नहीं पूछ रहा है upsc. हर साल नया क्वेश्चन बनाता है upsc, और जो प्रश्न बनाता है बहुत ही अप्लाइड क्वेश्चन बनाता है upsc. मैं यही सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ
और हम कह रहे साला उसको इतना वो लगा नीचे में लेगा।
कि किसी भी तरह का, किसी भी तरह का प्रश्न पूछा जाए तो आप सॉल्व करने की स्थिति में रहो, और मुझे पूरा विश्वास है ये मैं आपको सिखा दूँगा। ध्यान से समझो इस बात को। मैं सीधे टॉपिक पर आता हूँ। देखो आप, मैंने ये कहा कि आंतरिक सुरक्षा को कमजोर करने में प्रशासनिक विफलता भी एक बड़ा कारण है।
नहीं मतलब यही यही करेक्ट बात मतलब नहीं आपको भी बता
आंतरिक सुरक्षा को
तो बता तो दिया एक
कमजोर करने में
बोलिए कि बताइए
प्रशासनिक विफलता
और ई जो है पैंसठ से पहले का पैंसठ से इतना लंबे में पैंसठ का मतलब क्या होता है?
विफलता एक बड़ा कारण है,
और वो बीच में लेने का क्या मतलब था? ना तो इधर का ना उधर का, ये कोई मतलब थोड़ी होता है।
भी जिम्मेदार है। हमेशा ध्यान देना इस बात को। मैंने क्या कहा, आंतरिक सुरक्षा को कमजोर करने में प्रशासनिक विफलता भी जिम्मेदार है। अर्थात यदि प्रशासन विफल हो गया तो Internal Security क्या हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी। जैसे हम ये कहें, मान लिया जाए
उनका उनका थोड़ा काम
ये प्रशासनिक विफलता है,
बता दें कि क्या मतलब है और थोड़ा सा हमको टाइम मिलेगा।
तो प्रशासनिक विफलता की यदि हम बात करें तो इसका अर्थ ये है कि नीतियों का बेहतर क्रियान्वयन नहीं, नीतियों का बेहतर क्रियान्वयन नहीं। हम दूसरी चीज बात करें, कल्याणकारी योजनाओं का क्रियान्वयन में भ्रष्टाचार। कार्य योजना के क्रियान्वयन में भ्रष्टाचार, ध्यान देना इस बात को, प्रशासनिक विफलता होगी तो नीतियों का बेहतर क्रियान्वयन नहीं होगा। नंबर दो, जितनी भी वेलफेयर स्कीम है उसके क्रियान्वयन में भ्रष्टाचार होगा। अब एक चीज सोचो जरा, हमेशा यदि प्रशासनिक विफलता है तो अब इससे क्या होगा, इन दोनों से होगा क्या? पहली चीज, आम जनता को लाभ नहीं मिलेगा। जब आम जनता को लाभ नहीं मिलेगा तो स्वाभाविक है आम जनता अन्याय महसूस करेगी। यदि आम जनता अन्याय महसूस करेगी तो स्वाभाविक है व्यवस्था के प्रति आक्रोश पैदा होगा। पूरी बात ध्यान देना इस बात को। आंतरिक सुरक्षा को कमजोर करने में प्रशासनिक विफलता भी जिम्मेदार है। रीजन ये है, यदि प्रशासनिक विफलता होती है तो नीतियों का बेहतर क्रियान्वयन नहीं होगा। दूसरी बात, कल्याणकारी योजना के क्रियान्वयन में करप्शन होगा। परिणाम यह होगा कि आम जनता को लाभ नहीं मिलेगा, आम जनता अन्याय महसूस करेगी, व्यवस्था के प्रति आक्रोश पैदा होगा। और जब व्यवस्था के प्रति आक्रोश पैदा होगा तो स्वाभाविक है लोग व्यवस्था के विरुद्ध बगावत करेंगे और जब बगावत करेंगे तो क्या होगा? आंतरिक सुरक्षा क्या होगी? कमजोर। इसका मतलब यह है आक्रोश पैदा होगा तो व्यवस्था के विरुद्ध हमेशा जब व्यवस्था के विरुद्ध बगावत पैदा होगी तो क्या होगा? आंतरिक सुरक्षा कमजोर होगी। अब एक चीज सोचो जरा, प्रश्न यह है कि प्रशासनिक विफलता होती क्यों है? आप दूसरी चीज कि तनाव के कितने स्टेज होते हैं। यदि हम तनाव के चरण की बात करें, संघर्ष के यदि हम चरण की बात करें या तनाव के चरण की बात करें, द स्टेज ऑफ टेंशन की बात करें, देखो रीजन क्या है। हम तनाव के चरण की बात करें तो ध्यान से सुनो इस बात को। सबसे पहले क्या होता है? व्यक्तिगत तनाव महसूस होता है। जैसे मैंने ये कहा, सबसे पहले क्या होगा? व्यक्तिगत तनाव होगा। क्यों? जब व्यक्ति अन्याय महसूस करता है, कारण क्या है? प्रशासनिक विफलता। दूसरी चीज, तत्पश्चात सामाजिक तनाव पैदा होता है। क्यों पैदा होता है?
जब समाज अन्याय महसूस करता है, कारण क्या है? प्रशासनिक विफलता। फिर एक बात करें हम लोग, हमेशा ध्यान दें इस बात को। फिर अंतर्निहित विवाद होता है, कारण क्या है? कारण प्रशासनिक विफलता। फिर मैंने ये कहा, तनाव में जब वृद्धि होती है तो व्यवस्था के विरुद्ध धरना प्रदर्शन। फिर एक बार विस्फोट होता है, इसमें क्या होता है? असंतुष्ट लोगों का ध्रुवीकरण होता है, असंतुष्ट लोगों का एवं व्यवस्था के विरुद्ध, हमेशा व्यवस्था के विरुद्ध हिंसक आंदोलन।
अंत में देखा जाए ठहराव आता है। नियमित अंतराल पर, नियमित अंतराल पर हिंसा। पूरी बात ध्यान दो इस बात को। मैंने यह कहा कि प्रशासनिक विफलता Internal Security के लिए कैसे एक प्रॉब्लम क्रिएट करती है। देखो आप, सबसे पहले क्या होता है, व्यक्तिगत तनाव होता है। पर्सनल रूप से व्यक्ति टेंशन महसूस करता है। कारण क्या है? जब व्यक्ति अन्याय महसूस करता है हमेशा, क्यों ये तनाव क्यों पैदा होता है? जब व्यक्ति अन्याय महसूस करता है। और इसका कारण क्या है? प्रशासनिक विफलता। हमेशा ध्यान दो इस बात को, ये जो प्रशासनिक विफलता एक बड़ा सा कारण है। अब देखो आप, सोशल टेंशन क्या है, सामाजिक तनाव क्या है, क्यों? जब समाज अन्याय महसूस करता है। रीजन देखो आप, जब सन्या, जब समाज अन्याय महसूस करता है, यहां भी कारण क्या है? प्रशासनिक विफलता एक बड़ा सा कारण है। लेकिन थर्ड स्टेज आता है अंतर्निहित विवाद। अब हमेशा ध्यान दो इस बात को, अंतर्निहित विवाद में क्या होता है, इसका भी जो रीजन है वो प्रशासनिक विफलता है। अंत में तनाव में वृद्धि होती है। जब तनाव में वृद्धि होती है तो व्यवस्था के विरुद्ध धरना और प्रदर्शन शुरू हो जाता है। हमेशा ध्यान दो, ये जो व्यवस्था के विरुद्ध धरना और प्रदर्शन शुरू हो जाता है। अंत में बात करें, विस्फोट होता है। ये <clears throat> सोचो जरा, पांचवा स्टेज है, असंतुष्ट लोगों का ध्रुवीकरण हो जाता है। जितने असंतुष्ट लोग हैं वो सब के सब पोलराइज हो जाते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, व्यवस्था के विरुद्ध हिंसक प्रदर्शन करने लगते हैं। जैसे मैंने कहा बम ब्लास्ट करना। जैसे हम नक्सलियों की बात करें, पहले व्यक्तिगत तनाव पैदा हुआ क्योंकि व्यक्ति जब अन्याय महसूस किया उसने ये देखा कि प्रशासन सही तरीके से, प्रशासन सही तरीके से उनकी समस्याओं को दूर करने की कोशिश नहीं कर रहा है।
फिर क्या हुआ, पूरा समाज अन्याय महसूस करने लगा। कारण वही है, प्रशासनिक विफलता। उसके बाद अंतर्निहित विवाद स्टेज आता है। हमेशा ध्यान दो इस बात को। अब ये असंतोष पैदा होने लगा, असंतोष पैदा होने लगा। अब हमेशा ध्यान दो इस बात को। फिर क्या होता है, हमेशा तनाव में वृद्धि होती है। और जब तनाव में वृद्धि होती है तो व्यवस्था के विरुद्ध धरना, प्रदर्शन, स्ट्राइक, ये सब कुछ शुरू हो जाता है। जैसे अभी हाल में देखा जाए, किसान कृषि नीति का लगातार विरोध कर रहे हैं। हफ्तों से किसान सरकार की कृषि नीति का विरोध कर रहे हैं और सरकार पर दबाव डाल रहे हैं कि आप इस नीति को बदल दो। यदि ये सरकार ने कृषि नीति में परिवर्तन नहीं किया या किसान और सरकार के बीच कोई समझौता नहीं हुआ, तो ये धीरे-धीरे क्या होगा, तनाव बढ़ेगा। ये तनाव कब विस्फोट में कन्वर्ट होगा कुछ नहीं कहा जा सकता। मैंने कहा जो अगला स्टेज है विस्फोट होता है। जिस नक्सलियों ने क्या किया, जितने असंतुष्ट लोग हैं उन सबको पोलराइज कर लेते हैं, एक जगह लाके खड़े कर देते हैं और ये लोग हिंसक आंदोलन शुरू कर देते हैं। जैसे नक्सलियों ने बंदूक उठा ली, या नॉर्थ ईस्ट के जो आतंकी हैं वो हमेशा अपनी बातें मंगवाने के लिए उनका सहारा लेते हैं। और जब ये लोग हिंसक होते हैं तो ये लोग करते क्या है, उसे मारते हैं जो व्यवस्था के पोषक हैं। फॉर एग्जाम्पल, ये ब्यूरोक्रेट को मारते हैं, ये पुलिस को मारते हैं, ये सेना पर वार करते हैं, कई बार ये राजनेताओं पर वार करते हैं, क्योंकि ब्यूरोक्रेट और पुलिस ये दोनों व्यवस्था के पोषक हैं। ये सारी चीज जाने के बाद अंत में देखा जाए ये स्टेज चलता रहता है इस तरह। हमेशा ध्यान दो इस बात को। <clears throat> अंत में आता है ठहराव। नियमित अंतराल पर हिंसा होती है। फॉर एग्जाम्पल नक्सली या एनएससीएन की बात करें, जो नागालैंड में सक्रिय आतंकी है, नेशनल सोशलिस्ट काउंसिल ऑफ हम नागालैंड की बात करें, एक चीज, इनके दो गुट हैं, एक मुइवा गुट, एक खापलांग गुट। ये लोग क्या करते हैं, हर दो चार महीने पर एक बम ब्लास्ट करते हैं, दो चार लोग मारे जाते हैं। ये इसलिए करते हैं ताकि सरकार को, व्यवस्था को ये पता हो कि हम सब असंतुष्ट हैं। ये बात इसलिए ये कहा जाता है कि प्रशासनिक जो विफलता है, ये जो प्रशासनिक विफलता है, ये Internal Security के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। प्रश्न कैसे पूछेगा upsc? आपसे प्रश्न ये पूछा जा सकता है हमेशा कि आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करने के लिए <coughs> आंतरिक सुरक्षा को मजबूत, आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करने के लिए प्रशासनिक विफलता को विफलता को दूर करना आवश्यक है। एक सिंपल क्वेश्चन व्याख्या करें, हमेशा ध्यान दें इस बात को, जब इसका आंसर चलेगा तो एक बात ध्यान देना इस बात को कि आप करोगे क्या, फर्स्ट पैरे में आप आंतरिक सुरक्षा का अर्थ बताओगे। आप आंतरिक सुरक्षा का आप अर्थ बताएँगे कि Internal Security की मीनिंग क्या होती है। अब देखो, आप जब मीनिंग बताएँगे तो तुरंत एक फिगर बनाएँगे। ये तीन पिलर है, कानून का पालन, शांतिपूर्ण सहअस्तित्व कानून का पालन, दूसरा है शांतिपूर्ण सहअस्तित्व की बात करेंगे हम लोग, और तीसरी चीज डर का अभाव तथा अधिकारों का उपभोग।
मतलब जो है किया हो तो बस मैं आवत ना हो तो जाओ। बनाए गर्दा देखा हम कितना साफ़ है। मेन दिक्कत वही ना है, हमें जोन अच्छा लगे वो
अब एक चीज सोचो, ये तीन पिलर है, आपको हर एक प्रश्न में एक डायग्राम जरूर बनाना आपको। हम सेकंड पैरे में आएंगे और ये बताएंगे प्रशासनिक विफलता को दूर करना आवश्यक है। तो हम सेकंड पैरे में ये बताएंगे क्यों दूर करना आवश्यक है। तो हम सीधे बताएंगे कि प्रशासनिक विफलता का परिणाम क्या होगा, यह हम लोग डायग्राम में देख चुके हैं। जब प्रशासन विफल होता है तो आंतरिक सुरक्षा कैसे कमजोर होती है। एक तो नीतियों का बेहतर क्रियान्वयन नहीं होगा, योजनाओं के क्रियान्वयन में करप्शन होगा, जनता के अंदर आक्रोश पैदा होगा। ये सारी बातें अंततः Internal Security कमजोर होगी। लेकिन हम थर्ड पैरे में आएंगे और लिखेंगे प्रशासनिक विफलता को दूर करने के बाद, बाद ही आंतरिक सुरक्षा मजबूत हो सकती है। कैसे? हम फोर्थ पैरे में आएंगे और ये लिखेंगे प्रशासनिक विफलता को दूर करने के लिए उचित कदम अंत में हम आएंगे, हम पांचवें पैरे में आएंगे और निष्कर्ष की बात कर देंगे। अर्थात ये जो प्रश्न है पांच पैरे में टूट जाएगा। और upsc में मेरा जो मानना है कि हर पैरे पर एक नंबर होता है। देखो आप, एक भी पैरा आपका मिस नहीं होना चाहिए। जैसे प्रश्न ये पूछा गया, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, व्याख्या करें, तो आपने सबसे पहले बता दिया Internal Security की मीनिंग क्या है, आपने ये बता दिया। लेकिन जब Internal Security की मीनिंग बताएंगे तो डायग्राम जरूर बना देंगे आप। ये तीन पिलर है Internal Security के। दूसरी चीज, सेकेंड पैरा, प्रशासनिक विफलता का परिणाम क्या होगा। थर्ड पैरा, प्रशासनिक विफलता को दूर करने के बाद ही आंतरिक सुरक्षा मजबूत हो सकती है। कैसे, हम किस आधार पर कह सकते हैं? <coughs> चौथी बात, प्रशासनिक विफलता को दूर करने के लिए उचित कदम क्या है। और पांचवी बात, पांचवी चीज, निष्कर्ष क्या है इसका। ये प्रश्न पांच पैरे में टूट जाएगा। इसी प्रश्न को कैसे upsc ट्विस्ट कर सकता है? मैं बार-बार कहता हूं कि आप प्रश्नों से खेलना सीखो। यदि आप प्रश्नों से खेलना नहीं सीख पाओगे तो upsc भूल जाओ आप। सोचो आप, जहां एक एक नंबर का कंपटीशन है, मान लो मैं दावे करता हूं, मैं दावा करता हूं कि आपको यह करा दूंगा, दावे से कुछ होने वाला नहीं है। आपको लिखना सीखना होगा और उसकी लगातार प्रैक्टिस करनी होगी। आपको शब्द की मीनिंग समझना होगा और इंटरलिंक करना सीखना होगा। यदि आप इंटरलिंक नहीं कर पाते हो, आंसर को प्रेजेंट नहीं कर पाते हो, तो आप टाइम वेस्ट कर रहे हो upsc में, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज्यादा है। और आप कर सकते हो, एकदम कर सकते हो आप। ये बात मैं इसलिए बता रहा हूं कि मैंने अनेक ऐसे विद्यार्थियों को देखा है जो ग्रेजुएशन में फेल हो चुके थे, किसी तरह पास हुए, अंत ऐसे लोग ips भी बने। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि मेरे यहां, मेरे इंस्टीट्यूट में, NISCHAY ias अकेडमी में मैंने उन्हें दो साल पढ़ाया, केवल आंसर लिखना सिखाया। <clears throat> और मैं upsc की बात करता हूं, जीएस में हर बच्चों को चैलेंज देता हूं, गारंटी देता हूं कि आप केवल मेरे साथ छह से सात महीने काम करो। और जब मैं प्रश्नों को ब्रेक करूं, एक तो इंटरलिंकेज, और जब प्रश्नों को कैसे प्रेजेंट किया जाता है, छह से सात महीने में आपको सिखा दूंगा।
फिर नंबर आना तय है। जैसे मैंने कहा 2018 की बात करूं मैं, जिन जिन बच्चों ने मेंस लिखा था वो सब के सब 420 प्लस नंबर पाए थे। ये अधिकांश बच्चों को आश्चर्य लगता होगा ये कैसे, ये बात कर रहा हूं मैं Hindi medium की बात कर रहा हूं मैं। 217 में भी 425 प्लस बच्चे नंबर पा चुके थे, 2018 में 436 प्लस। अब सोचो जरा आप, इस बार मैं जो काम कर रहा हूं बच्चों के लिए जो मेंस लिख रहे हैं, मेरा टारगेट है कि Hindi medium में 450 प्लस दिलवाना है। मैं लगातार काम कर रहा हूं उन बच्चों के साथ जो मेंस लिख रहे हैं, और प्रतिदिन 5 से 6 घंटे मैं उनको केवल आंसर लिखना सिखा रहा हूं, कैसे आंसर लिखा जाता है। यह बात मैं इसलिए कर, कह रहा हूं कि आप भी कर सकते हो, थोड़ी सी आपको मेहनत करनी होगी, क्योंकि दावे तो बहुत लोग करते हैं, किताबी भाषा लोग पढ़ाए जा रहे हैं। एक चीज बताओ आप, क्या किताबी भाषा पढ़ करके हम ias बन पाएंगे? जब तक हमारा थॉट प्रोसेस डेवलप नहीं होगा। अब मैं आपको यह बताना चाहता हूं, कोशिश कर रहा हूं कि आप कैसे सोचोगे, आप आपके थिंकिंग प्रोसेस की दिशा क्या होगी और प्रश्नों से कैसे खेलोगे आप। मैं इसलिए मैं बार बार कहता हूं, प्रश्नों को लगातार देखो, प्रश्नों को मैं प्रश्न कैसे उठा रहा हूं। जैसे अगला क्वेश्चन में हमेशा भारत में, भारत के उत्तरी पूर्वी भारत में, उत्तरी पूर्वी भारत में आंतरिक सुरक्षा के कमजोरी के कारण प्रशासनिक विफलता है। उत्तरी पूर्वी भारत में आंतरिक सुरक्षा की विफलता का कारण प्रशासनिक विफलता है।
अब सोचो, इस कथन का परीक्षण करें। इसके पहले क्वेश्चन में हमने क्या कहा था? विवेचना करें, डिस्क्राइब करें। यदि प्रश्न यह पूछा जाता है परीक्षण करें, हमेशा ध्यान दो। या प्रश्न यह पूछा जाता है मूल्यांकन करें, या प्रश्न यह पूछा जाता है समीक्षा करें। परीक्षण एग्जामिन, मूल्यांकन इवेल्युएशन, समीक्षा रिव्यू, तीनों की मीनिंग अलग-अलग है। और जब यूपीएससी ये पूछता है समीक्षा करें या पूछता है एग्जामिन करें, तो स्टूडेंट गलती क्या करता है? स्टूडेंट रटा हुआ है, जैसे मैंने समझाया आपने रट लिया कि प्रशासनिक विफलता के कारण ही आंतरिक सुरक्षा कमजोर होती है, ये आपने रट लिया। लेकिन विवेचना पूछेगा तो रटा हुआ काम आएगा। समीक्षा पूछा, मूल्यांकन पूछा या परीक्षण पूछा तो रटी हुई सारी चीज आपके लिए किसी काम की नहीं होगी। ये बात हमेशा ध्यान दो। तो जब आप प्रश्न को पढ़ोगे तो इन शब्दों पे ध्यान देना कि परीक्षण पूछा है कि समीक्षा पूछा है। अब मैं अपने क्लास में इसी बात को सिखाने की कोशिश कर रहा हूं आपको। जानते हो क्यों? क्योंकि आपका करियर प्राइमरी है। हमेशा ध्यान दो, आप कहीं भी पढ़ो, मैं ये नहीं कहता कि आप मुझसे पढ़ो, कहीं भी पढ़ो, पर सबसे ज्यादा ध्यान देना इंटरलिंकेज आ रहा है कि नहीं आ रहा आपको। और नंबर दो, आप प्रश्न को टेकल कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। कारण यह है, मान लिया जाए मैं पचास क्वेश्चन करवा दूँ तो इस बात की कोई गारंटी नहीं कि वहाँ से क्वेश्चन मिल ही जाए, तो कितना रटोगे आप? तो केवल सोचो आप कि प्रश्न ये पूछेगा तो आंसर कैसे चलेगा। मान लिया जाए मैं Internal Security की क्लास ले रहा हूँ, मात्र तीन चार क्लास में लगभग मैं बीस प्रश्न उठा चुका हूँ, लगभग पंद्रह से बीस प्रश्न, जबकि अभी मैं केवल शब्द की मीनिंग बता रहा हूँ, अभी तो मैं टॉपिक आया ही नहीं। और शब्दों की मीनिंग से यूपीएससी किस तरह का प्रश्न पूछ सकता है।
हम कहत है तो ये कब
ये ध्यान देना इस बात को। इसे आपसे बार बार मैं कहता हूं कि जब आप टीचर का चयन करो तो सोच समझ कर करो। आप हमेशा एक बात हमेशा याद रखना, मान लीजिए आपको मैं बहुत सारा नोट्स दे देता हूं, क्या नोट्स से किसी का ias में सिलेक्शन हुआ है? नहीं। अब मैं दावा करता हूं आप सब कर सकते हो,
हाँ बिल्कुल और
क्योंकि अनेक ऐसे विद्यार्थियों को देखा है, अनेक ऐसे विद्यार्थियों को मैंने देखा है जिनका <clears throat> शैक्षिक बैकग्राउंड अच्छा नहीं था, पर बेहतर मार्गदर्शन, उचित रणनीति और मेहनत के बल पर उनका सिलेक्शन ias में हुआ है। यह बात हमेशा ध्यान दो इस बात को। जैसे मैंने एक बच्चे के एग्जांपल लेता हूं, हर जगह कोचिंग कर चुका था, उसको कुछ भी समझ में नहीं आता था, मान चुका था कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा।
ही एरिया में और भी है।
इत्तफाक से मुझसे मिलता है, मैं केवल एक हफ्ता उसको यह बताया कि शब्दों को समझो, इंटरलिंक सीखो, उसके बाद जाके प्रश्न को सॉल्व करो।
वो वो तो भैया वो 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 तो फिर बिल्कुल उनका तो
एक हफ्ते में उसका जब कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ तो उसका कॉन्फिडेंस बढ़ गया।
बिना एक बार इस तरह से कैसे
और यकीन नहीं होगा, एक विशेष स्टेट पीसीएस में मारा सीधे थर्ड रैंक, तीसरा रैंक मार दिया, जो मान चुका था मेरे बस का नहीं है, क्योंकि मुखर्जी नगर में, दिल्ली के मुखर्जी नगर में वो 6 से 7 लाख रुपया खर्च कर चुका था कोचिंगों के पीछे। उसको ना तो शब्द समझ में आ रहा था, क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाए, कुछ भी नहीं आता था। मैंने केवल यही बताया कि शब्द की मीनिंग देखो ये है, इंटरलिंक इस तरह करो, आंसर को कैसे लिखोगे, केवल इतना ही तो सिखाया मैंने। और मैं मानता हूं जब वो लड़का कर सकता है तो आप भी कर सकते हो। इसका कोई मतलब नहीं कि मैंने क्या किया है,
बार बताने और कहते कि भैया
मेरा ias में सिलेक्शन हुआ है नहीं हुआ, कोई मतलब नहीं है। महत्वपूर्ण यह है कि आपको मेरी बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है।
के रहा नहीं हमसे पूछे ना कि जब आवत के
मान लिया जाए सिंपल क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन सीधे यह पूछा जा सकता है, अगला क्वेश्चन कि राष्ट्र की एकता अखंडता को बनाए रखने में प्रशासनिक सफलता एक महत्वपूर्ण कारक है।
जब बोले तब हम कहा कि अभी वो हेलो हाँ बाबा जी
राष्ट्र की एकता एवं अखंडता को बनाए रखने में
जीजा जब दस बजे
प्रशासनिक विफलता एक महत्वपूर्ण
तो हम समझ गए कंपनी में
कारक है। अब एक चीज सोचो जरा, मैं थोड़ा सा हिंट कर रहा हूं। मैं <clears throat> राष्ट्र की एकता अखंडता के लिए क्या जरूरी है? आंतरिक सुरक्षा का मजबूत होना जरूरी है। और आंतरिक सुरक्षा के लिए क्या जरूरी है? प्रशासनिक सफलता। इसका मतलब यह है, मैं थोड़ा सा हिंट कर रहा हूं मैं इस प्रश्न में, यदि प्रशासनिक सफलता होगी तो
का जीजा नमस्ते नमस्ते बात सही नहीं है।
आंतरिक सुरक्षा मजबूत होगी।
ना ही
यदि आंतरिक सुरक्षा मजबूत होगी तो राष्ट्र की एकता एवं अखंडता बनी रहेगी। प्रश्न को कैसे इंटरलिंक करना है आप देखो। आप राष्ट्र की एकता <clears throat> एवं अखंडता को बनाए रखने में प्रशासनिक विफलता एक महत्वपूर्ण कारक है। ओ विफलता नहीं सफलता, मैं क्वेश्चन गलत लिख दिया, पूरी बात है। एवं अखंडता को बनाए रखने में प्रशासनिक सफलता एक महत्वपूर्ण कारक है। इसको देखो आप, प्रशासनिक सफलता होगी तो आंतरिक सुरक्षा मजबूत होगी, ये मजबूत होगी तो राष्ट्र की एकता अखंडता क्या होगी, मजबूत होगी। ये चीजें आपस में इंटरलिंक है हमेशा। मैं ये कहना चाहता हूं, इसी प्रश्न को कैसे UPSC ट्विस्ट करेगा, प्रश्न को UPSC कैसे ट्विस्ट करेगा। प्रश्न ये पूछा जा सकता है उससे कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित आदर्श को मूर्त रूप देने पर आंतरिक सुरक्षा अत्यंत मजबूत हो सकती है। भारतीय संविधान, हमेशा ध्यान दो इस बात को,
नहीं क्या नाश्ता है।
की प्रस्तावना में उल्लिखित आदर्श को, आदर्श को
एग्रीमेंट करा था तो आप एग्रीमेंट और एग्रीमेंट पे साइन और दोनों ने एग्रीमेंट पे साइन कर दी तो फिर बात वो आई थी ना हमारे
मूर्त रूप देने पर आंतरिक सुरक्षा अत्यंत मजबूत हो सकती है,
एग्रीमेंट कितना दें कितना हम रेट कर सकते हैं। दो चार परसेंट का बहुत ज़्यादा then आप दो चार छः वो करेंगे तो भी इंस्टॉलमेंट आपका फरवरी में आएगा ही।
आंतरिक सुरक्षा
वो से पहली बात वो वहाँ पर रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्री कराए उसमें बिना रजिस्ट्रेशन के है नहीं भाई साहब आप कैश आया है भैया।
मजबूत होगी। अब देखो आप
पहले
स्पष्ट करें, यही प्रश्न है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित आदर्श को मूर्त रूप देने पर आंतरिक सुरक्षा मजबूत होगी। आपको यह ध्यान देना है कि प्रियम्बल में क्या कहा गया है। सोचो आप, प्रस्तावना कैसे Internal Security को मजबूत करेगी। मैं थोड़ा सा हिंट कर रहा हूं मैं आपसे। मान लिया जाए हम भारतीय संविधान की हम प्रस्तावना की बात करें, प्रस्तावना में तीन चीज महत्वपूर्ण चीज है। शासन व्यवस्था का स्वरूप, व्यवस्था का। और शासन व्यवस्था का स्वरूप में क्या बताया गया है? समाजवादी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य। शासन व्यवस्था का लक्ष्य क्या है? लक्ष्य क्या है? न्याय, स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा एवं अवसर की समानता।
ज़मीन भी शायद यहाँ ग्यारह हज़ार रुपया वो मिल रहा है।
हमेशा ध्यान दो, न्याय, स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा एवं अवसर की समानता, व्यक्ति की गरिमा तथा राष्ट्र की
तो
एकता एवं अखंडता को बनाए रखने वाली बंधुता।
नहीं सर्किल रेट के हिसाब से आपको पता है।
हम पूरी बात ध्यान देने इस बात को। मैंने क्या कहा, ये प्रियम्बल है, शासन व्यवस्था का लक्ष्य ये है, स्वरूप ये है। प्रश्न देखो क्या है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित आदर्श को मूर्त रूप देने पर आंतरिक सुरक्षा मजबूत होगी। यही प्रश्न है। इसका अर्थ यह है कि यदि न्याय, स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा, अवसर की समानता, व्यक्ति की गरिमा को प्रमोट किया जाए, सोचो आप, और राष्ट्र की एकता और अखंडता को बनाए रखने वाली बंधुता को यदि प्रमोट किया जाए, यदि ये सारी चीजें होगी, न्याय, स्वतंत्रता, अवसर की समानता, प्रत्येक व्यक्ति की गरिमा यदि मूर्त रूप लेगी, तो स्वाभाविक है सामाजिक न्याय होगा, समावेशी विकास होगा, सभी लोगों का विकास होगा, लोग व्यवस्था में अपने आप को खुश महसूस करेंगे, व्यवस्था के प्रति विश्वास बढ़ेगा, लोग व्यवस्था को सपोर्ट करेंगे, प्रशासन को सपोर्ट करेंगे। उसका परिणाम यह होगा कि इंटरनल जो सिक्योरिटी है वो मजबूत होगी। एक चीज सोचो आप, तो प्रशासनिक विफलता कैसे आंतरिक सुरक्षा को कमजोर बना सकता है? प्रश्न इस तरह पूछे जाएंगे, जिसके बाद चल के हम लोग आगे करेंगे, शेष बातें हम लोग अगली क्लास में करेंगे। Thank you. अब एक चीज सोचो जरा, फिर मैं कहना चाहता हूं, यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। यदि आप सब्सक्रिप्शन परचेज करना चाहते हो तो NISCHAY के रेफरल कोड का उपयोग करो, आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। हमेशा जो भी फी है उसमें 10% क्या मिलेगा आपको, डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, हम लोग शेष बातें अगली क्लास में करते हैं। Thank you.